असलाम अलेकुम अवर्य हैपी लाफ्ली मॉर्निंग टियर स्टूडेंट्स आव यू आल जी जनाब कैसे आप सब ठीक ठाक I hope you all are fine by the grace of Allah isn't it yes very nice तो जनाब ये बताईए कि भई आज हम कौन सी क्लास में मौझूद है English की क्लास में जी और आज हम कौन सी activity करने वाले हैं creative writing yes हमाई last activity क्या होती है creative writing and I hope आप लोग इसमें बहुत जादे enjoy भी करते हैं isn't it जी तो आज हमाई पास क्या topic है creative writing me let's check in our book so take out your books and open page number 80 very good now creative writing make a booklet using colored papers tell the children to write my activity book on the cover and decorate it by making borders hmm यहां पर तो आप एक बहुत मज़े की activity आ गई है आप लोगों के लिए you have to make a booklet booklet बनानी आपको बहुत से colorful papers की मदद से आपने देखें न कितने मज़े मज़े के colorful से पेपर्स जो हैं वह स्टेशनली शॉप पर available हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है आपको papers purchase करने हैं ठीक है hardly आप four colors की कोई भी paper आप collect करें ठीक है और फिर उन four papers को आप turn करके book की शकल दे दें जब आप उसे पूरा से fold कर देंगे तो वह एक book के shape में आपके पास आ जाएगी then you have to stapler all the papers ठीक है फिर आप उसको stapler कर लिए या फिर आप उसे tie-up कर सकते हैं with the help of any ribbon colorful ribbons okay किसी भी colorful ribbon की मदद से आप उसे tie-up कर सकते हैं anything you want और फिर आपने उसे cutting किसे किसे करनी है चाहें तो आप उसको designing के तौर पर उसके borders cut भी कर सकते हैं इसके लावा बहुत सारे यानिके ribbons type और tapes मिलते है decoration tapes वगरा मिलते हैं तो हम वो stick करके उसके borders बनाएंगे या फिर आप लोग कोई भी जैसे gift paper box gift paper होते हैं आप उन्हें cut करके उसके borders बना सकते हैं जो भी आपको अच्छा रगता है आपने एक booklet की शकल में यह activity book तयार करनी है ठीक है अच्छा कोई भी हम इस तरीके से book बनाते हैं तो सबसे हम पहले हम क्या करते हैं उसके borders maintain करते हैं आप borders के लिए आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है आप चाहें तो lines draw कर सकते हैं lines draw करके आप उस एरिया में coloring कर सकते हैं colorful same या फिर कोई stickers होते हैं आप अच्छे से तो आज हम क्या करने वाले आज हम brainstorming की तरफ जा रहे हैं तो भई सबसे पहले काम हमने क्या करना है कि हमने अभी वैब बनाना है यह देखें यहां पर वैब बना हुआ है ठीक है अब यहां पर क्या लिखा हुआ है सेंटर में my activity book अब यह बताए कि activity book में क्या क्या होना चाहिए सबसे पहले किस तरह की activity होनी चाहिए भाई reading books भी हो सकती है story book भी हो सकती है है न तो यह कौन से किस step की होंगी reading books यहां पर लिखा हुआ reading books ठीक है reading books भी हो सकती है और story books भी हो सकती है general knowledge की book भी हो सकती है ठीक है तो यह सारी बहुत सारी हैं आप इसमें से कोई भी एक book बना सकते हैं ठीक है just an idea आपको यहां पर हम बता रही हैं और उसके बाद आप बताएंगे कि आपकी daily routine में आप क्या क्या करते हैं ठीक है अच्छा क्या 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 आपकी activities हैं पूरे दिन में ठीक है आप exercise करते हैं तो यहां पर आगिए exercise डू exercise जानी के मैं सुबह उटकर daily exercise भी करता हूं हाँ हमें क्योंकि हल्दी रहना है हमें अपने आपको strong बनाना है तो उसके लिए जरूरी है कि हम सब daily exercise करें early in the morning यह जब early in the morning हलके लिके सुबह होती है तब आप लोग अपने बाबा के साथ पार्क में जाया करें और अच्छा और क्या क्या activities होती है आप पूरे दिन में और क्या करते हैं अपने भेन भाईयों के साथ खेलते हैं so playing यहां पर आए playing सब के साथ खेलते हैं siblings के साथ भेन भाईयों के साथ cousins के साथ सब के साथ आप लोग खेलते भी हैं एक वक्त यानि के पूरे दिन में एक वक्त ऐसा होता है जब सब भेन भाई आपस में बैठ कर खेल रहे होते हैं और वो बहुत सारे गेम्स होते हैं जिसमें आप लूडो खेल सकते हैं, कारम केल सकते हैं इसी तरीके से किंग एंड थीफ वाला भी खेल सकते हैं, बहुत सारे गेम्स हैं इंडोर गेम्स जो आप लोग आप अपनी सिबलिंग्स के साथ खेल सकते हैं अच्छा और नेक्स्ट एक्टिविटी आपकी क्या है भाई पूरे दिन में और क्या करते हैं आप वाचिंग कार्टून्स हाँ कार्टून्स भी आप लोग देखते हैं जी हाँ जब हम फ्रेश होने के लिए थोड़ी देर के लिए टीवी भी देखते हैं जिसमें हमारे मज़े मज़े के कार्टून्स आते हैं और चोटे बच्चों को कार्टून्स बहुत पसंद होते हैं इस और भाई और भी कुछ है के लिए activity में coloring and painting painting भी कर सकते हैं है ना जी हाँ बहुत मज़ा आता है बहुत अच्छी अच्छी पिक्चर्स बना के जब हम उन्हें paint paint brush से color करते हैं तो आपको पते इतनी lovely picture लगती है और हमें बहुत enjoyment भी होती है हम बहुत enjoy करते हैं ठीक है तो आप लोग भी बताए क्या यह सारी activities आप लोग डेली अपने घर में कर रहे होते ना जी भाई यह सारी healthy activities हैं और हमें यह सब कुछ करना चाहिए ठीक है अब आज हमने यह वैप बनाया है कल हम इन words के around sentences बनाएंगे ठीक है प्यारे बिच्चों अपना बहुत ज़्यादा फियाल रखिएगा have a nice day Allah Hafiz